आरा हिले, छपरा हिले, बलिया हिले ला, तो जानते क्या होता? दिल्ली हिले, लंदन हिले, न्यूयॉर्क हिले ला, सातों समुद्रों में तूफान। बहुत डेमोक्रेटिक है, तभी गुलाम नबी आजाद भी छोड़ के चले गए, ईस्ट में हिमंता बिस्वा शर्मा छोड़ के चले गए, साउथ में केशवन छोड़ के चले गए, ए के एंटोनी का बेटा अनिल एंटोनी छोड़ के चला गया, कैप्टन अमरिंदर सिंह छोड़ के चले गए। हकीकत यह है कि जब जब सत्ता छूटती है तब तब कांग्रेस टूटती है। अगर हम ये कहें कि ट्रांसलेशन तो भारत और INDIA बराबर है, पर Rahul Gandhi ने तो नहीं कहा ट्रांसलेशन की लड़ाई है, Rahul Gandhi ने तो कहा है आइडिया की लड़ाई है, और आइडिया में INDIA का आइडिया और भारत के आइडिया में जमीन आसमान का अंतर। अगर यह कॉन्फ्रेंस कहीं हो गई होती है कि इरेडिकेशन ऑफ क्रिश्चियनिटी और इरेडिकेशन ऑफ इस्लाम, अरे साहब एक भोजपुरी का गाना है ना, आरा हिले छपरा हिले बलिया हिले ला, तो जानते क्या होता? दिल्ली हिले, लंदन हिले, न्यूयॉर्क हिले ला, सातों समुद्रों में तूफान सुनामी आ गई होती। पाकिस्तान तो एक ऐसा देश है जिसकी आइडेंटिटी छोड़िए, लैंग्वेज भी उधार की है।
हम्म।
जब पाकिस्तान बना तो वहां की लैंग्वेज क्या थी? नेटिव लैंग्वेजेस पंजाबी, सिंधी, पश्तो, बलूच, और जब तक ईस्ट पाकिस्तान था तो बांग्ला, इनमें से तो कुछ नहीं लिया।
हाँ, हम्म, हम्म,
ये उर्दू लैंग्वेज कहां से आई? ये तो दिल्ली लखनऊ की लैंग्वेज है।
हम्म।
तो पाकिस्तान ने लैंग्वेज भी उधार की ली हुई है।
Sudhanshu ji, thank you so much, आप ए एन आई पॉडकास्ट में आए। uh, मैं मैं पहले अपोलोजाइज कर लेती हूँ अपने व्यूअर्स को, क्योंकि वो पहले ही पूछेंगे कि आपने ऐसे सवाल कैसे पूछ लिया। सुधांशु जी, आपका फैन फॉलोइंग जो है यूट्यूब में इतना है कि हर पॉडकास्ट में पहले होता है कि when are you bringing Sudhanshu Trivedi ji, why don't you ask this to him, why are you asking this person. So today एक लंबा लिस्ट है, ये भी पूछना है, फला भी पूछना है, ये भी पूछना है। तो मैं पहले तो अपनी बिरादरी के बारे में पूछूंगी, ये जो नया बॉयकॉट लिस्ट जो निकला है INDIA अलायंस की तरफ से, तो उसके बाद उसके बारे में पूछूं कि what do you have to say to this. But first for our expat viewers a little information about what this boycott list is all about. The India Opposition Alliance has decided to boycott television shows moderated by certain news anchors. The list shared by several members of the parties of the Indian coalition contains the names of Republic TV's Arnab Goswami, News 18 Hindi's Amish Devgan, Times Now's Navika Kumar, India Today Group's Sudhir Chaudhary, Gaurav Sawant and Shiv Aroor, Bharat 24's Rubika Liaquat among the 14 news anchors. The opposition alliance believes that this step is necessary because the BJP has captured the narrative unfairly in mainstream English and Hindi media via the debates anchored by these journalists. तो बताइए, आप क्या समझते हैं कि ये बॉयकॉट लिस्ट ओपन में क्यों आया है? क्योंकि कई बार ऐसे होता है that political parties जो हैं वो किसी एक एंकर के शो में नहीं जाते। जैसे आपकी पार्टी भी कई साल तक एनडीटीवी के शोज में नहीं जाती थी, अब जाने लग गई है क्योंकि वहाँ पे भी चेंज हो गया है, ओनरशिप चेंज। तो why did they have to come out with it? आपका, आपके यहाँ what do you think?
मुझे लगता है कि ये जो एक टिपिकल करेक्टरिस्टिक
हम्म।
You can say entitlement oriented mindset है कांग्रेस पार्टी का, जो आज से नहीं है।
हम्म हम्म
मजरूह सुल्तानपुरी ने लिख दिया था जवाहरलाल नेहरू के खिलाफ एक आर्टिकल कि उनके स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग में हिटलर की झलक मिलती है, दो साल बेचारे जेल में रहे थे।
हम्म।
इमरजेंसी के समय लिख दिया था संजय गांधी के कार्यक्रम में आने से किशोर कुमार ने केवल गाना गाने से मना कर दिया था तो ऑल इंडिया रेडियो से वो बाहर कर दिए गए थे। आप याद करिए, चंद सवाल पूछ लिए थे राजीव गांधी से तो इंडियन एक्सप्रेस के ऊपर बिजली बिजली काट दी गई थी। इतना ही नहीं, याद करिए the post and telegraph bill which has been put in the pocket by Giani Zail Singh, वो क्या था आज की जनरेशन को याद नहीं होगा। I would like to remind them, it was a bill proposed by Rajiv Gandhi government because at the time they were having huge brutal majority, so they have passed a bill that government of at that time was will having an authority to open anybody's letters and can read it. And if anything objectionable is found, then the government can take appropriate action. But fortunately, the then president Gyani Zail Singh never returned that bill.